बहुत साजिश के बगार तो हमको मज़ा नहीं आता और साजिश की बात हो तो पुनपुन वाली का जिकर कैसे ना हो पुनपुन वाली की साजिशे सारे घर का सिर्दाथ बनी हुई है आपकी बार पुन्पुन वाली पीछे पड़ी है विमलेश और पूनम के रिष्टे के लगता है पुन्पुन वाली इन तुनों का रिष्टा सुरुडवा कर रहेंगी वाह! क्या अदा से ये बहुएं मचलियों की कहानी सुना रही है और मचलियों ने तो इन बहुएं को याद दिला दिया उनका बच्पन और फिर चल पड़ी पोयम्स की ट्रेन जब मैं छोटी थी ना तो मुझे मेरे टीचर कहते थे पोयम बोलो लेकिन मुझे पोयम लर्न करना अच्छा नहीं लगता था इसलिए जब मेरे टीचर ने एक बार बोला था कि कुछ भी सुनाओ जौनी जौनी येश पापा इटिंग शुगर नो पापा टेलिंग लाइस नो पापा ओपन या माओथ हा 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 वेरी गुड अचा इसलाए आजए समें तुम क्लास के भार खडि रहते थी I was an outstanding student वो हो, पुन्पुन वाली भी न, जब देखो किसी को पटाने की ही बात करती रहती है खेर, फिलाल तो पुन्पुन वाली अपने परिवार वालों को पटाने की कोशिश कर रही है उन्हें यकीन दिलाना चाहती है कि बिंदिया की बेहन पूनम अपने पती विमलेश के लिए अशुप है पूनपुन वाली ने बिंदिया के साथ साथ उसकी बेहन पूनम पर भी निशाना साथ दिया है यह पूनम का जनम तारीक समय अतारा लेखा जो खाए पसका कुंडली बना दीजिए और पूनम की नकली कुंडली बनवाने के बाद पुनपुन वाली करवाती है विमलेश का एकसिडेंट हो जाएगा विमलेश देवर जी का एकसिडेंट हो जाता है वो हमको नहीं वालूं कैसे होता है हाला कि हम गुंडों को पैसे दियें लेकिन वो पता नहीं कैसे हो जाता है यही नहीं घर वालों के सामने ये साबित करने की कोशिश भी करती है कि पूनम की कुंडली में दोश होने की वज़े से ही विमलेश का एकसिडेंट हुआ है प्रयास कर रहे हैं कि मेरी बहन पे रहम खाओ ऐसा कुछ भी नहीं लेकिन इनके आगी किसी की चलती नहीं है बस मैं ही ये प्रयास कर रहे हैं और कुछ ली Scheid कर रहे है चलिये बिंद्या अपनी बहन को बचाने के लिए आप अपना प्रयास जारी रखें लेकि साथ में अपना ख्याल जरूर रखिएगा क्योंकि आखिरकार पुनपुन वाली का असली निशाना तो आप ही हैं